cbse ने दिनांक 30 जुलाई 2021 को एक प्रेस रिलीज ctet 2021 के संबंध में जारी किया है, जिसे आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। जैसा कि आपको ज्ञात होगा, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में ये मेंशन था कि टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट को और ज़्यादा मजबूत किया जाए। उसी के क्रम में ये प्रेस रिलीज जारी करके cbse ने आवश्यक जानकारी दी है कि क्या कुछ महत्वपूर्ण बदलाव होने जा रहे हैं आने वाले सीटेट की परीक्षा में। दूसरा पैरा आप देख सकते हैं, therefore it is hereby notified that within the existing syllabus of CTET and structure of question papers, the question paper will be developed to access less of factual knowledge and more of conceptual understanding, application, problem solving, reasoning and critical thinking. मतलब अभी तक जो प्रश्न पूछे जाते थे वो फैक्चुअल बेस्ड नॉलेज पर पूछे जाते थे, लेकिन अब इसमें महत्वपूर्ण बदलाव करते हुए क्रिटिकल थिंकिंग पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा, कॉन्सेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग पर जोर दिया जाएगा। इसके अलावा तार्किक तरीके से अभ्यर्थी सोच सके इसके लिए प्रश्नों को तैयार किया जाएगा। प्रश्नों को अलग-अलग तरीके से किस प्रकार से हल किया जा सकता है, इस प्रकार की तार्किक क्षमता वाले प्रश्नों को इंक्लूड किया जाएगा। कहने का मतलब यह है कि अभी तक जो आप, अ, रटे रटाए प्रश्न देखते थे उस प्रकार के प्रश्नों को पूरी तरीके से निगलेक्ट किया जाएगा आने वाली सीटेट परीक्षा में, और एक ऐसे PAPER PATTERN को तैयार किया जाएगा जो कि पूरी तरीके से आपके समझ पर बेस्ड होगा, कोई भी रटी रटाई चीज़ें नहीं आएंगी। अब एग्जाम के नए PAPER PATTERN पर cbse आपको पहले से एक ब्लूप्रिंट तैयार करके सैंपल पेपर के रूप में देगा इनके वेबसाइट पर। अब सबसे बड़ा सवाल कि सीटेट की परीक्षा होगी कब, तो जैसा कि कई वीडियोस में मैंने आप सभी को सूचित किया था कि दिसंबर में ctet 2021 की परीक्षा होना प्रस्तावित हो सकता है। उसी के क्रम में आप सेकंड पैरा देख सकते हैं। It is also notified that the next CTET examination will be conducted during December 2021 और January 2022 in online mode, which will motivate the futuristic teachers to become computer literate. मतलब अब जो भी सीटेट की परीक्षा होगी इसी सत्र से मिला करके वो सभी परीक्षाएं अब ऑनलाइन मोड में होगी, ऑफलाइन मोड परीक्षा नहीं होगी, क्योंकि अभ्यर्थियों को जो शिक्षक बनने जा रहे हैं उनको कंप्यूटर की शिक्षा भी देना अनिवार्य है। राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 में ये महत्वपूर्ण बातें कही गई थी। इसके अलावा सेकंड लास्ट लाइन देखिए, the cbse will set up facilitation centre in the district where the candidates will be provided free of cost facility of attempting online mock test. मतलब प्रत्येक जिले में cbse के द्वारा एक ऐसा एग्जामिनेशन सेंटर ऑनलाइन तैयार किया जाएगा, अ, जहां पर आप जाकर के ऑनलाइन परीक्षा दे सकते हैं एक मॉक टेस्ट के रूप में, ताकि परीक्षा से ठीक पहले आप उस इन्वायरमेंट में अपने आप को ढाल सकें। साथ ही डिटेल नोटिफिकेशन और परीक्षा की तिथि अलग से एक नोटिफिकेशन में cbse के द्वारा जारी किया जाएगा। ये तो मोटा-मोटा cbse के द्वारा प्रेस रिलीज जारी करके एक ओवरव्यू दिया गया है कि क्या कुछ महत्वपूर्ण बदलाव हो सकता है, लेकिन यहाँ पर कंबाइंड फॉर्म में अगर ये लिखा हुआ है कि PAPER PATTERN में बदलाव होने जा रहा है, इसके पहले भी cbse के द्वारा कुछ महत्वपूर्ण प्रावधान के संदर्भ में प्रत्येक राज्यों से सुझाव मांगे गए थे, जिसमें दो प्रमुख प्रावधान थे। जिस प्रकार से आप देखते होंगे आईबीपीएस के एग्जाम में प्रत्येक सेक्शन में अलग-अलग कट ऑफ आपको क्वालिफाई करना पड़ता है और ओवरऑल कट ऑफ भी होता है। cbse के द्वारा आयोजित होने वाले सीटेट और पीएनपी के द्वारा आयोजित होने वाली यूपी टेट परीक्षा की बात की जाए तो अभी इसमें सेक्शनल कट ऑफ नहीं है। आपको ओवरऑल कट ऑफ जनरल के लिए 60% और कैटेगरी के लिए 55% अंक क्वालिफाई करना पड़ता है। लेकिन अगर सेक्शनल कट ऑफ को इंट्रोड्यूस किया गया तो हो सकता है कि 60% जो अनरिजर्व कैटेगरी के लिए ओवरऑल क्वालिफाई करना पड़ता है वो प्रत्येक सेक्शन में भी क्वालिफाई करना पड़ सकता है। जैसे कि अगर बाल विकास की बात की जाए तो 30 प्रश्न पूछे जाते हैं तो 30 का 60% यानी 18 प्रश्न अगर आपके सही होंगे तभी आप उस सेक्शन में क्वालिफाई माने जाएंगे। इसी प्रकार से प्रत्येक पांचों सेक्शन में अलग-अलग क्वालिफाई करने जैसे नियम भी प्रावधान में लाए जा सकते हैं सीबीएसई के द्वारा। इसके अलावा आज से लगभग दो वर्ष पहले सीबीएसई के द्वारा प्रत्येक राज्य को ये नोटिफिकेशन जारी करते हुए उनसे सुझाव मांगा गया था कि क्या सीटेट की परीक्षा में निगेटिव मार्किंग को इंट्रोड्यूस किया जा सकता है या फिर नहीं। तो ये सब कुछ महत्वपूर्ण सुझाव हैं जिस पर सीबीएसई लगातार कार्य कर रही है। हालांकि निगेटिव मार्किंग और सेक्शनल कट ऑफ के संदर्भ में अभी इस प्रेस रिलीज में मेंशन नहीं किया गया, लेकिन कंबाइंड फॉर्म में यहाँ पर बातें जरूर मेंशन की गई हैं कि हम पूरे परीक्षा के पैटर्न को ही बदलने जा रहे हैं। तो हो सकता है इस टाइप का भी कुछ प्रावधान हो, क्योंकि सीबीएसई पहले ही इस पर दो वर्षों से विचार कर रही है। अब जब डिटेल नोटिफिकेशन जारी होगा तभी चीज़ें क्लियर हो पाएंगी कि सीबीएसई क्या कुछ चेंज करने जा रही है ctet 2021 की परीक्षा में। हालांकि इनके द्वारा इस प्रेस रिलीज में ये कंफर्म बता दिया गया है कि पेपर के पैटर्न में बदलाव होगा, साथ ही परीक्षा ऑनलाइन मोड में ही होगी। ctet 2021 की परीक्षा दिसंबर या फिर जनवरी 2022 में हो सकती है। अब आपके मन में प्रश्न आ रहा है कि जब सीबीएसई सीटेट की परीक्षा में पैटर्न में बदलाव कर रही है तो क्या यूपी टेट की परीक्षा पैटर्न में भी बदलाव होगा? बिल्कुल हो सकता है। देखिए, सीबीएसई के द्वारा ही सबसे पहले टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट परीक्षा का आयोजन किया गया था और इसी को देख करके उत्तर प्रदेश सरकार के द्वारा भी यूपी टेट परीक्षा का आयोजन प्रारंभ किया गया और परीक्षा के पैटर्न में भी लगभग कुछ चीज़ें कॉमन रखी गई थी। आप लोग देखते होंगे यहाँ पर सिर्फ अंतर इतना होता है कि पेडागॉजी वाले सेक्शन सीटेट में ज़्यादा पूछे जाते हैं, यूपी टेट में कम पूछे जाते हैं। तो जिस प्रकार से सीबीएसई के द्वारा परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया जा रहा है, प्रदेश सरकार के द्वारा भी परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया जा सकता है, क्योंकि सीबीएसई नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020 के आधार पर ही ये बदलाव करने जा रही है, जो कि राज्यों पर भी लागू होगा। इसके अलावा माननीय सुप्रीम कोर्ट में टेट इनवैलिड वाले मैटर की सुनवाई करते हुए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने प्रदेश सरकार को यह निर्देशित किया था कि आप टेट की परीक्षा को और ज़्यादा मजबूत करिए, क्योंकि यहाँ पर ऐसे प्रशिक्षु जो अभी प्रथम सेमेस्टर में होते हैं वो भी टेट क्वालिफाई कर लेते हैं। तो परीक्षा के स्टैंडर्ड को बढ़ाने के लिए माननीय सुप्रीम कोर्ट ने प्रदेश सरकार को निर्देशित किया था। तो ये सभी चीज़ें राष्ट्रीय शिक्षा नीति में भी ये क्लियर मेंशन किया गया कि टेट को और ज़्यादा मजबूत किया जाए। इसके अलावा प्रदेश सरकार की जो कमेटी बनाई गई थी अध्यापक सेवा नियमावली के संदर्भ में, उसने भी ये बातें मेंशन की थी कि टेट की परीक्षा को और ज़्यादा कठिन बनाया जाना चाहिए। इन सब के बाद से उम्मीदें हैं कि जिस प्रकार से सीबीएसई ने अपने परीक्षा पैटर्न में बदलाव किया है, यूपी टेट भी अपनी परीक्षा पैटर्न में महत्वपूर्ण बदलाव कर सकता है। और अब आपको सीटेट या फिर यूपी टेट या फिर किसी भी राज्य की टीचर एलिजिबिलिटी टेस्ट परीक्षा में आप सम्मिलित होने जा रहे हैं और शिक्षक भर्ती का वेट कर रहे हैं, तो ये चीज़ें अब आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली हैं, क्योंकि ये जिस प्रकार से टेट की परीक्षा में बदलाव होंगे उसी प्रकार से शिक्षक भर्ती के लिए होने वाली लिखित परीक्षा में भी बदलाव देखने को मिल सकते हैं।
और साथ ही साथ सीटेट और यूपी टेट के मार्क्स भी अब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएंगे, क्योंकि शिक्षा सेवा नियमावली में भी एक बटे चार टेट के मार्क्स को जोड़े जाने के प्रावधान के संदर्भ में प्रदेश की सरकार से सिफारिश की गई थी। आज के वीडियो में बस इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको ये अपडेट पसंद आई होगी। ऐसे ही महत्वपूर्ण अपडेट्स के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। भगवान करे आपका दिन शुभ हो।